और यार दुनिया ने तो मेरे को फेलियर का सर्टिफिकेट दे दिया था और मुझे भी ऐसा लगने लग गया था यार मेरी लाइफ शट डाउन हो गई। जो मेरे फ्रेंड्स होते थे, मेरे रिलेटिव्स होते थे, वो मुझसे टॉन्टिंग वे में पूछते थे यार वकील साहब कितना कमा लेते हो? तो ये सुन के ना मेरी आंखें और मुंह शर्म के मारे नीचे हो जाता था। यार मैं कैमरा फ्रेंडली तो था नहीं, मेरे को एक मिनट की वीडियो बनाने के लिए भी ना सौ सौ रीटेक्स देने पड़ते थे, मेरे को पूरा पूरा दिन लग जाता था, तब जाकर मेरी एक वीडियो बनती थी, वो भी ढंग की नहीं बनती थी। मैं तो स्कूल टाइम से ही बड़े बड़े सपने देखता था, बस सपने ही देखता था, उनको आगे कैसे बढ़ाना है, कैसे उसको आगे एग्जीक्यूट करना है, मेरे को कुछ नहीं पता था। आपके अंदर वो चमकता हुआ सितारा ना देख पा रहे हो ना, तो आप निराश मत होना यार, क्योंकि मैं समझ सकता हूं आप लाइफ के किस मुकाम पे हैं। यार ग्रो करने के लिए ना मैं आपको सिर्फ तीन टिप्स बताऊंगा। मैंने भी उनको ये चीज बोल दी थी कि अब मैं lawyer भी बनूंगा, एक्टर भी बनूंगा, influencer भी बनूंगा और लोगों का दिल भी जीतूंगा। Hi guys, I am Ashish और I took तारीख पे तारीख so seriously in my life that today I work as a lawyer और आज मैं एक legal influencer भी हूं। दोस्तों आज जो आप मेरे को इतना लाइफ में फोकस्ड, कॉन्फिडेंट और ग्रोइंग देख रहे हैं ना, आज से कुछ साल पहले मैं बिल्कुल ऐसा नहीं था, मैं बिल्कुल under-confident था, लाइफ में मेरा कोई भी फोकस नहीं था और मुझे लग रहा था मैं ग्रो ही नहीं कर पाऊंगा यार। और दोस्तों आज जैसे आप मुझे इस जोश की वीडियो में देख रहे हैं ना, आज से कुछ साल पहले मैं भी ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियोस या ऐसी वीडियोस देखकर ये सोचा करता था कि अगर ये बंदा कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो दोस्तों बात है स्कूल टाइम्स की। स्कूल में ना यार मैं बेहद एवरेज बच्चा था, मेरा पढ़ाई में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। जो स्टूडेंट्स होते हैं ना बैक बेंचर्स, पीछे बैठ के सोचते रहते हैं क्या करना है लाइफ में क्या नहीं करना, मैं भी बिल्कुल ऐसा था। और मेरी जो मेरी जो टीचर्स होती थी ना, मेरी टीचर्स यही बोलती थी यार ये बंदा कुछ नहीं कर पाएगा। लेकिन जैसे तैसे करके मैंने स्कूल पास कर लिया। उसके बाद यार जो 99% of lower middle class Indian सोचते हैं ना कि लाइफ में आगे क्या करना है, मैं भी उसी कंफ्यूजन में चला गया। और यार जो जमाना था ना इतनी रफ्तार से आगे बढ़ रहा था ना यार, मैं खुद को इररेलेवेंट समझने लग गया, मैं ग्रो ही नहीं कर पा रहा था। और इसी कंफ्यूजन में ना मैंने लॉ कॉलेज ज्वाइन कर लिया। और यार एक बात बता दूं, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं ना, जितने भी कंफ्यूज स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं ना, मैं आप सबको एक चीज बताता हूं, जो कंफ्यूजन होता है ना, confusion is a first step to an everlasting solution. तो यार जब आप इतना लाइफ में आगे आए हो तो थोड़ा और बढ़ के देख लो। और यार मेरा कॉलेज टाइम भी ना स्कूल टाइम की तरह ही बीत रहा था। मैं लॉ को सीरियसली नहीं ले रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं लॉ मुझे सीरियसली ले रही थी और लॉ के इस एक तरफा प्यार ने ना मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखा। तो दोस्तों ये सारी बातें सुन के तो आपको लग रहा होगा यार मैं लाइफ में कितना डिसइंटरेस्टेड था यार। लॉ कॉलेज के दौरान ना मैंने काफी इंटर्नशिप्स करी लॉ फर्म्स के अंदर, जैसे बच्चे कर रहे थे, जैसे पीयर कर रहा था वैसे ही मैं कर रहा था, वही स्टेप्स पे मैं जा रहा था। और मेरा लॉ कॉलेज खत्म हुआ तो मैंने कहीं पर एक लॉ फर्म में as a junior advocate job join कर ली। जब मैंने लॉ फर्म्स के धक्के खाए ना तो मेरे को रियलिटी पता लगी यार मुझे तो कोई सैलरी देने के लिए रेडी नहीं है। यहां तक कि जितने भी लॉयर्स होंगे, जो जूनियर लॉयर्स होंगे, वो मुझसे कनेक्ट करेंगे, जरूर करेंगे, because यार लॉ फर्म्स में सैलरी देते ही नहीं है। और एक रियलिटी बताऊं, जितना मेरे ऑफिस बॉय की सैलरी थी ना, उससे बिल्कुल आधी सैलरी एक advocate की थी, एक मेरी थी।
लॉ फर्म के अंदर। और जहां तक सैलरी की बात है ना, जो मेरे फ्रेंड्स होते थे, मेरे रिलेटिव्स होते थे, वो मुझसे टॉन्टिंग वे में पूछते थे, यार वकील साहब कितना कमा लेते हो? तो ये सुन के ना मेरी आंखें और मुंह शर्म के मारे नीचे हो जाता था, because salary में कुछ मिलता नहीं था। और जितने भी मेरे फ्रेंड्स थे, रिलेटिव्स थे, या तो वो अपने फादर के बिजनेस में सेटल थे या तो वो बड़ी बड़ी एमएनसीज में जॉब कर रहे थे। और यहाँ तक कि जो मेरे घर वाले थे, मेरे पेरेंट्स थे या जितने भी मेरे आसपास के लोग थे, वो तक मुझे ये बोलते थे, वकील साहब आपने तो मौज कर दी यार। और यार दुनिया ने तो मेरे को फेलियर का सर्टिफिकेट दे दिया था और मुझे भी ऐसा लगने लग गया था यार मेरी लाइफ शट डाउन हो गई। लेकिन यार कहते हैं ना यार, जिनके सपने बड़े होते हैं, because मैं तो स्कूल टाइम से ही बड़े बड़े सपने देखता था, बस सपने ही देखता था, उनको आगे कैसे बढ़ाना है, कैसे उसको आगे एग्जीक्यूट करना है, मेरे को कुछ नहीं पता था। तो दोस्तों ऐसा होता है ना कि यार जब आपके सपने बड़े बड़े होते हैं और इस इन सपनों को लेकर ही जब आपको रातों को नींद नहीं आती, आप सोचते रहते हैं कि आप क्या अलग कर सकते हैं, क्योंकि जो मैं कर रहा था वो तो एक रैट रेस ही थी, जैसे लोग कर रहे थे मैं उनको फॉलो कर रहा था, उन्हीं के पीछे पीछे मैं भाग रहा था। लेकिन यार जिनके सपने बड़े बड़े होते हैं ना, वो उनको कुछ ना कुछ अलग स्टेप लेना पड़ता है लाइफ में, और वही मैंने किया। तो वन फाइन डे मेरे को लगा यार मेरे को नौकरी छोड़ देनी चाहिए। तो अगले दिन ही मेरे दिमाग में ये चीज़ स्ट्राइक करी और मैंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया ऑफिस में। और जब मैंने जॉब छोड़ी ना, जॉब छोड़ने के बाद मैंने कुछ बिजनेसेस ट्राई करे जिनमें मैं फिर से फेल हो गया। उसके बाद मैंने एक दो केसेस पकड़े जिनसे कि मेरा बेसिक गुजारा चल रहा था। तो दोस्तों जो मेरे आसपास के लोग थे ना, जो मेरे खुद के घर वाले थे, मुझे ये बोलते थे ना यार तू बिजनेस कर पा रहा है, ना तू लॉ कर पा रहा है, तू आगे करेगा क्या। और दोस्तों जब आपके खुद के घर वाले आपको वैलिडेट नहीं करते ना, खुद के घर वाले आपको प्रेज नहीं करते, तो ये अलग ही लेवल की डीमोटिवेशन होती है। तो दोस्तों एक दिन मैं सोच सोच में मेरे हाथ में ना एक यंत्र आया जो कि अभी आपके हाथ में है और अभी आप उसमें मुझे देख रहे हैं। दोस्तों वो यंत्र था सोशल मीडिया। दोस्तों सोशल मीडिया के थ्रू ना मुझे एक सॉल्यूशन मिल गया, मेरी कंफ्यूजन दूर हो गई। दोस्तों जब मेरी कंफ्यूजन दूर हुई ना तो मैं सॉल्यूशन की तरफ बढ़ने लगा। तो दोस्तों सोशल मीडिया जब मेरे हाथ में आया तो मेरी कंफ्यूजन तो दूर हो गई, लेकिन जब मैं सॉल्यूशन की तरफ बढ़ने लगा ना तो उसके बाद यार मैं कैमरा फ्रेंडली तो था नहीं, मेरे को एक मिनट की वीडियो बनाने के लिए भी ना सौ सौ रीटेक्स देने पड़ते थे, मेरे को पूरा पूरा दिन लग जाता था तब जाकर मेरी एक वीडियो बनती थी, वो भी ढंग की नहीं बनती थी। तो दोस्तों वीडियो बनाने के लिए ना मैं सड़कों पे जाता था, पार्क्स में जाता था, मेट्रो स्टेशन में जाता था, और जो आसपास के लोग होते थे ना मुझे देख के हंसते थे, बट मुझे फर्क नहीं पड़ता था क्योंकि मुझे इन चीज़ों की आदत हो गई थी यार। तो यार मैं लॉ की वीडियोस बनाने लगा और लॉ की वीडियोस ना जब मैं सोशल मीडिया चैनल पर डालता था ना अपने, तो लोगों के कमेंट्स आते थे वीडियोस पर, मेरे पास मैसेजेस डीएम्स आते थे कि यार आपकी इस वीडियो की वजह से मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, आपकी उस वीडियो की वजह से मेरी ये लीगल प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। और जब मैं ये सब पढ़ता था ना यार, मुझे अलग ही लेवल की motivation आती थी। और इसी motivation ने ना मेरी जीवन की निराशा को ना धीरे धीरे कम करना स्टार्ट किया। यार भले ही आपके फैमिली मेंबर्स, आपके दोस्त, आपके रिलेटिव्स आपका साथ ना दे, आपको सपोर्ट ना करे, आपके अंदर वो चमकता हुआ सितारा ना देख पा रहे हो ना, तो आप निराश मत होना यार, क्योंकि मैं समझ सकता हूं आप लाइफ के किस मुकाम पे हैं। तो दोस्तों जैसे भी जैसे आप मुझे अभी देख रहे हैं, आपको भी लोग देखेंगे, आप भी ग्रो करेंगे जैसे मैं ग्रो कर रहा हूं, क्योंकि अगर मेरे को लगता है अगर मैं कर सकता हूं ना तो आप भी कर सकते हैं। और दोस्तों आगे मैं आपको बताता हूं कि लाइफ में आप ग्रो कैसे करेंगे। यार ग्रो करने के लिए ना मैं आपको सिर्फ तीन टिप्स बताऊंगा। पहला हार्डवर्क, दूसरा प्रिपरेशन और तीसरा learning from your failures. Quit करो, कंफ्यूज रहो या भले ही डीमोटिवेटेड रहो, लेकिन हार मत मानो यार। यार जितने भी लॉ स्टूडेंट, जितने भी यंग लॉयर्स मुझे देख रहे हैं ना, मैं उन सबको एक एडवाइस देना चाहूंगा, यार आप सिमिलर रैट रेस में मत भागिए, आप कुछ अलग करिए। जैसे कि यार मैंने किया, मैंने लोगों की मदद करी, सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया, लोगों को उनके राइट्स और लॉज बताएं। क्योंकि यार जब भी मैं लो, लोगों से बात करता था ना, लोगों से कनेक्ट होता था, तो मुझे पता लगता था यार कि, किसी को अपने बेसिक राइट्स और लॉज ही नहीं पता। और जब आप लोगों की इस तरह से हेल्प करेंगे ना, तो वो लोग भी आपको हेल्प करेंगे ग्रो होने के लिए, जैसे उन्होंने मेरे को की। और दोस्तों एक बात बताऊं, जब आप इन लोगों की मदद करेंगे ना किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू, और जब ये लोग आपको रिटर्न में मदद करेंगे ना ग्रो होने के लिए, तो दोस्तों मैं आपको रिजल्ट बताता हूं। पहले मैं लॉ फर्म्स के धक्के खाता था, इधर से उधर नौकरियां मांगता रहता था, लेकिन आज की डेट में 500 से ज्यादा law firms all over India मेरे लिए काम करती हैं। और अगर मैं जनरली भी बोलूँ ना यार, अगर आप जो भी काम कर रहे हैं, चाहे आप lawyer नहीं हैं, आप कुछ और काम कर रहे हैं, तो आप यार इस तरह से काम करिए, आप बिल्कुल पैशनेटली काम करिए कि आपको काम में मजा आना चाहिए। क्योंकि यार जब तक मजा नहीं आएगा ना आपको काम में, आप उस चीज में सक्सेसफुल नहीं होंगे। और अगर आपको content creator बनना है ना, सबसे पहले आपको अपनी नीश को पहचानना होगा, उसके बाद you have to understand your domain. और जो भी चीज का कंटेंट बनाते हैं ना आप, आप किसी भी चीज से रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं, उसकी आपको फुल नॉलेज होनी चाहिए, तभी जाकर आप लोगों को बता पाएंगे। तो दोस्तों ये चीज आपको ध्यान रखनी है और अपनी जो भी नॉलेज है वो लोगों के सामने लानी है ताकि लोग आपसे सीखे। और अगर आप वीडियो बनाते हुए नर्वस है ना, तो यार ठीक है, आप नर्वस रहिए, बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन आप वीडियो बनाते रहिए, because with every video you will learn something new and I can guarantee you कि आपको रिजल्ट दिखेगा एक दिन। और अगर आप content creator बनना चाहते हैं ना, तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ये समझनी पड़ेगी कि आपकी ऑडियंस क्या चाहती है। You have to understand the needs of your audience. उसके बाद आप अपनी ऑडियंस से कनेक्ट कैसे करें। तो दोस्तों जब भी आप वीडियो डालें, आप अपने कमेंट्स पढ़िए, अपने मैसेजेस जरूर पढ़िए, उससे आपको पता लगेगा कि आपकी ऑडियंस चाहती क्या है और उसी तरीके से आपकी ऑडियंस आपके साथ कनेक्ट करेगी। और दोस्तों अगर आपको लगता है ना कि यार मेरी वीडियो देखकर आपकी लाइफ में कोई एक्शनेबल चेंज आया है, तो दोस्तों अगर आपकी लाइफ में कोई भी एक्शनेबल चेंज आया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ यार आपको उस रैट रेस में नहीं भागना, आपको ये चीज याद रखनी है कि जो लोग नॉर्मल लोग कर रहे हैं आपको उस रफ्तार में उनके पीछे पीछे नहीं भागना। आपके अगर सपने बड़े बड़े ना, then you have to take a step ahead, उनसे अलग एक स्टेप लीजिए, उनसे आगे एक स्टेप लीजिए, तभी आप सक्सेसफुल होंगे। और दोस्तों अगर आपका फोकस एक जगह है ना, आपको लगता है कि अगर मैं ये चीज कर रहा हूं और इसी चीज से मेरे को सक्सेस मिलेगा, तो आप वो करते रहिए यार, भले ही आसपास के लोग आपको डीमोटिवेट करें, आपको टॉन्ट मारे, आपके ऊपर हंसे, आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। You have to be focused in life. तो दोस्तों जो भी चीज आप करो वो पैशनेटली करो। और यार सपने देखते रहो यार, सपने देखने के कोई पैसे थोड़ी लग रहे हैं। सपने देखो, बड़े बड़े सपने देखो, लाइफ में फोकस्ड रहो, उन सपनों को पूरा कैसे करना है, सक्सेसफुल कैसे होना है, वो चीज़ें ध्यान में रखो यार। बाकी के लोगों को छोड़ दो, आप आप अपनी लाइफ पे कॉन्सेंट्रेट करो। और दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो भी कर रहे हो ना पैशनेटली करो और लव what you do. दोस्तों जो भी चीज़ आप करोगे आप उससे प्यार करो, आप उसकी रिस्पेक्ट करो। अगर कोई आप उस चीज़ का मजाक उड़ाता है ना आपके सामने, उनको उड़ाने दो दोस्तों, लेकिन आप दिल से उसकी रिस्पेक्ट करोगे तो वो चीज़ भी आपको आगे फ्रूट्स देंगी। और जाते जाते ना मैं आपको एक बात बताता हूँ यार, जब भी मैं वीडियोस बनाने मेट्रो स्टेशन पे जाता था, सड़कों पे जाता था, पार्क्स में जाता था, तो मेरे जो अपने खुद के लोग होते थे ना, मेरे को ये बोलते थे यार ये तो lawyer भी बनेगा, बिजनेसमैन भी बनेगा, एक्टर भी बनेगा, influencer भी बनेगा। तो दोस्तों मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैंने भी उनको ये चीज़ बोल दी थी कि अब मैं lawyer भी बनूंगा, एक्टर भी बनूंगा, influencer भी बनूंगा और लोगों का दिल भी जीतूंगा। This is Ashish signing off. Thank you so much Josh Talks for having me here.
Josh Talks is now a Spotify exclusive podcast. The audio version of our talks will be available only on Spotify. If you like this video and you like to listen to more inspiring stories like this, please follow the Josh Talks podcast only on Spotify.
क्योंकि आप josh talks देख रहे हैं, जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। ये जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी को सीरियसली लेते हैं, आप वो सारे स्किल्स एक्वायर करना चाहते हैं जिससे आप जिंदगी में तरक्की कर सकें, लोगों से आगे बढ़ पाएं। और अगर ये सच है तो josh talks का ही एक ऐप है जोश स्किल्स, जहां एग्जैक्टली इसी चीज को करने के लिए बहुत ही खूबसूरत बहुत सारे कोर्सेज बनाए गए हैं। कोर्सेज जो लाखों स्टूडेंट्स ऑलरेडी ले चुके हैं। ये कोर्सेज स्पेसिफिकली सिर्फ एजुकेशनल नहीं है जहां आप एक्सेल स्किल्स, पावर पॉइंट स्किल्स और ये सब सीख सकते हैं, बल्कि लाइफ स्किल्स भी हैं जहां आप पब्लिक स्पीकर कैसे बना जाए वो सीख सकते हैं, आप कॉन्फिडेंस कैसे एक्वायर कर सकते हैं वो सीख सकते हैं, आप हेजिटेशन के बिना कैसे बोलें वो सीख सकते हैं, आप अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप कर सकते हैं वो सीख सकते हैं। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। तो अगर आपको ये टॉक पसंद आया हो, josh talks जो करता है वो पसंद है, तो आपको जोश स्किल्स भी बहुत बहुत ही फायदेमंद लगेगा। आज ही डाउनलोड करें जोश स्किल्स का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।